नमस्कार साथियों, आपका स्वागत है आपके YouTube channel Trade with Ronik. चलिए दोस्तों शुरुआत करते हैं। जैसे कि अपने क्वार्टर फोर के Result की सीरीज चल रही है तो उसके अंदर SnowmanLogisticsLtd का क्वार्टर फोर का Result आज ही आया। Result कैसा है, कैसा आगे trading सेशन रहने वाला, उन सब के बारे में बात करने से पहले अगर अभी तक आपने अपना चैनल सब्सक्राइब नहीं किया, पहले चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को बजाना बिल्कुल ना भूलिए। तो हम बात कर रहे हैं SnowmanLogisticsLtd कंपनी का नाम से समझा, कंपनी का सेगमेंट किससे सेगमेंट है। कंपनी बेसिकली लॉजिस्टिक के अंदर वर्किंग करती है। आप देख सकते हैं कंपनी के वेबसाइट पे ज़्यादा आपको एक्सप्लेन करने की जरूरत है नहीं, ठीक है। तो आप चलिए चलते सब क्वार्टर फोर Result क्या है वो समझते हैं, फिर उसके आगे trading सेशन कैसे रहने वाला उसको ओवरव्यू करते हैं। मैं आपको पहले डिस्क्लेमर दे देता हूँ, ये मैं क्वार्टर फोर के Result के ओवरव्यू करता हूँ, डीप एनालाइज करके नहीं देता हूँ आप लोगों को। हमारे ओवरव्यू से समझ आ जाता है कंपनी का शेयर गिरेगा बढ़ेगा, और इसी बीच में आपको अपना trading लेना होता है और इसी बीच में अपने कैपिटल को ग्रो करना होता है। मेरा मानना है अगर आप मेरे चैनल के साथ जुड़ो तो आपको किसी भी तरह का कोई कैपिटल लॉस ना हो। अब बात करते हैं इसका क्वार्टर फोर का Result का कैसा रहा, वो उसके थोड़ी देर में आपको एक्सप्लेन कर दूंगा। आगे trading सेशन कैसे रहना वो भी थोड़ी देर में आपको एक्सप्लेन कर दिया जाएगा। तो प्लीज़ वीडियो को पूरा देखिए और वीडियो को लाइक करना बिल्कुल ना भूलिए। तो देखिए मार्च 2022 आज के डेट में ही इसका क्वार्टर फोर का Result है। nse bse दोनों पर रजिस्टर्ड है कंपनी, किसी भी तरह की कोई डिविडेंड डील देखने को नहीं मिल रही है। तो आज इनके बोर्ड ऑफ मीटिंग होती है ग्यारह बज के पैंतालीस मिनट पर और एक बज के तीस मिनट पर ख़त्म होती है। तो मोटा मोटा दो से ढाई बजे के बीच में पूरी आउटकम निकल के आ चुकी है। और Result के अंदर किसी भी तरह की कोई अनाउंसमेंट नहीं है जिससे कोई बेनिफिशरी हो। बाकी कंपनी ने अपना ओवरव्यू दिया ऑडिट करके, जैसा इनका रहा कंपनी का वर्किंग एरिया पूरा ईयरली और क्वार्टरली के हिसाब से। अब इनकी अर्निंग देखते हैं, इनकी अर्निंग कैसी आई है, उसके बाद हम थोड़ा सा और सिंप्लीफाई करेंगे आगे का व्यू समझने के लिए। तो अर्निंग्स देखेंगे तो हम इसकी जो अर्निंग्स आई हैं वो आई हैं लैक्स के अंदर आई हैं। तो ये अर्निंग इनके लैक्स के अंदर ही है। हम थोड़ा सा सिंप्लीफाई करके चलिए समझते हैं हम स्कैनर के साइड पे इनका आगे का ओवरव्यू कैसा। तो SnowmanLogisticsLtd इसकी अर्निंग आई है, मार्केट कैप है आज के डेट में मार्केट कैप है 616 करोड़ रुपए का। stock पे चला इसका तीन सौ छियासठ का, stock आर ओ सी इसका चल रहा है three point fifty one percent का। बुक वैल्यू इसकी पच्चीस रुपये एक पैसे की है। रिटर्न ऑफ इक्विटी इसका जीरो पॉइंट फोर्टी परसेंट का है। डिविडेंड कंपनी नहीं देती, फेस वैल्यू इसका दस रुपये का है। किसी भी तरह का कोई पॉजिटिव टेरिटरी है नहीं। अब इसका Result समझते हैं कैसा रहा क्वार्टर फोर Result. तो मार्च 2022 आप देख सकते हैं इस क्वार्टर में इनकी सेल हुई है छिहत्तर करोड़ रुपए की। ऑपरेशन प्रॉफिट इनको 16 करोड़ आया, नेट प्रॉफिट इनको आया माइनस में 22 लाख का, माइनस बाईस लाख का हुआ है। और ईपीएस इनका अर्निंग पर शेयर माइनस में जीरो पॉइंट ज़ीरो वन हुआ है। लास्ट क्वार्टर सेल देखेंगे, लास्ट क्वार्टर सेल थी तिहत्तर पॉइंट चालीस, वो बढ़ के हुई छिहत्तर पॉइंट तिरसठ। ऑपरेशन प्रॉफिट हमारा अट्ठारह करोड़ से घट के सोलह करोड़ हुआ है और नेट प्रॉफिट हमारा जीरो से जीरो पॉइंट जीरो पॉइंट तिरासी से घट के माइनस में टू पॉइंट ट्वेंटी टू हुआ है, जीरो पॉइंट ट्वेंटी टू हुआ है। अर्निंग पर शेयर की बात करेंगे जीरो पॉइंट जीरो फाइव से घट के जीरो माइनस में जीरो पॉइंट जीरो वन हुआ है। और year year wise comparison last year sale थी चौंसठ पॉइंट ग्यारह, वो घट के वो बढ़ के हुई है छिहत्तर पॉइंट तिरसठ। ऑपरेशन प्रॉफिट हमारा सोलह पॉइंट अस्सी से बढ़ घट के सोलह पॉइंट चौंसठ हुआ है। नेट प्रॉफिट हमारा माइनस में बयालीस पॉइंट जीरो पॉइंट बयालीस से घट के हुआ है जीरो पॉइंट बाईस, तो घाटा तो घाटा ही है, ये रिया है तो घाटा अभी भी दिया है। और अर्निंग पर शेयर की बात करेंगे तो last year earning per share था हमारा zero point zero three minus में, वो माइनस में हुआ जीरो पॉइंट जीरो वन। तो आप देखेंगे क्वार्टर क्वार्टर में तो अच्छा खासा घाटा देखने को मिला, कंपनी मुनाफे से घाटे में गई है। आप देख सकते हैं नेट प्रॉफिट हमारा जहाँ तिरासी लाख था वो घट के माइनस में बाईस लाख हो चुका है, अच्छा खासा घाटा दिखाया है। मार्च ईयर ईयर वाइज देखेंगे तो घाटा कम हुआ है, बट घाटा तो घाटा ही होता है, चाहे year year wise quarter quarter. But एक चीज़ यहाँ पे समझने वाली, इनकी जो सेल है वो ग्रोथ देखने को मिली है। देखिए लास्ट ईयर सेल चौंसठ करोड़ से बढ़ के छिहत्तर करोड़ हुई है और तीन परसेंट के सेल में इजाफा देखने को मिला हमें। Quarter quarter last quarter sale थी तिहत्तर पॉइंट चालीस, वो बढ़ के छिहत्तर पॉइंट तिरसठ हुई है। तो ये बढ़त तो देखने को मिली है हमारे को। तो यहाँ पे अभी हमें बॉलिंग्स देखने को नहीं मिल रहा है, कितना कर्जा बढ़ा है इसको इस ईयर में नहीं बढ़ा, वो अभी पूरा क्लियर आउट नहीं हुआ है। हमने शेयर होल्डिंग पैटर्न देखते हैं तो शेयर होल्डिंग पैटर्न में क्या देखने को मिल रहा है, प्रमोटर की होल्डिंग इस क्वार्टर में चालीस पॉइंट पच्चीस सेम है, लास्ट क्वार्टर में चालीस पॉइंट पच्चीस थी। एफ I ने अपनी होल्डिंग बढ़ाई इस क्वार्टर में देख सकते हैं वन पॉइंट चौहत्तर लास्ट क्वार्टर में लास्ट क्वार्टर सेल थी, एफ I की होल्डिंग थी वन पॉइंट अड़सठ से घट के वन पॉइंट बढ़ के वन पॉइंट चौहत्तर हुई है। और डी I ने भी अपनी होल्डिंग बढ़ाई बढ़ाई आप देख सकते हैं दिसंबर दो हज़ार इक्कीस के अंदर डी I की होल्डिंग जीरो पॉइंट जीरो से बढ़ के जीरो पॉइंट उनतालीस हुई है। वहीं अब पब्लिक की होल्डिंग सत्तावन पॉइंट बासठ हो चुकी है। तो देखिए Result के अंदर देखिए एक चीज़ देखने को मिली है, इनके सेल में ग्रोथ है, साथ ही साथ प्रमोट एफ I और डी I ने अपनी होल्डिंग बढ़ाई, ये भी एक पॉजिटिव टेरिटरी है। तो Result के बाद कैसा रहा शेयर के अंदर इंपैक्ट वो समझते हैं, फिर उसके आगे trading सेशन कैसा रहने वाला वो समझते हैं। देखिए मैंने गूगल पर बनाया, गूगल पे साढ़े तीन मोटा मोटा चार परसेंट गिरावट के साथ ये बंद हुआ आज की डेट में। आज ये ओपन होता अड़तीस रुपये पे, लो मारा इसने अड़तीस रुपये नब्बे पैसे का, फिफ्टी टू लो मारा इसने आज का छत्तीस रुपये पैंसठ पैसे का, फिफ्टी टू I S का उनसठ रुपये सत्तर पैसे, फिफ्टी टू एस का तीस रुपये चालीस पैसे का। पाँच दिन के अंदर ये ढाई परसेंट गिर चुका है अभी तक। वन मंथ के अंदर साढ़े बारह परसेंट रिटर्न दे चुका है पॉजिटिव में। सिक्स मंथ के अंदर साढ़े दस परसेंट गिर चुका है। ईयर टू डेट के अंदर अभी तक साढ़े नौ परसेंट गिरावट इसने दिखा चुका है। यानी Result का इम्पैक्ट आपने देख ही लिया, आज ही के दिन ये चार परसेंट गिर चुका है, ये थ्री पॉइंट थर्टी टू परसेंट गिर चुका है आज के दिन ही। तो Result तो खराब आने की वजह ये देख सकते हैं आप, अच्छा खासा गिरावट देखना जब से Result का देखने को मिला है, Result के अनाउंसमेंट के बाद इसमें और अच्छी खासी गिरावट देखने को मिली। अब कैसी रहने वाली, देखिए Result के अंदर एक चीज़ क्लियर आया कि देखिए घाटा तो हुआ, कंपनी मुनाफे से घाटे में गई है, थोड़ा बहुत ज़्यादा नहीं हुआ, घाटा तो घाटा ही है। सेकेंडली क्या हुआ, कंपनी सेल में ग्रोथ देखने को मिली है, ये एक पॉजिटिव साइन है। साथ ही साथ एफ I और डी एस ने अपनी होल्डिंग बढ़ाई, ये भी एक पॉजिटिव साइन है। तो अब देखिए यहाँ पे चार्ट पे कहाँ सपोर्ट देखने को मिल रहा है। देखिए चार्ट पे अब देखिए मुझे लगता है कि अगर ये 35 का लेवल ब्रेक करेगा तो ये जल्दी आपको 30 रुपए के आसपास भी ट्रेड करता नजर आएगा। तो अभी हाल फिलहाल आपको तो 22 में बिल्कुल नहीं करना, अगर आपके पास है छोटा मोटा लॉस में तो होल्ड कर सकते होल्ड करिए। बाकी ये 30 रुपये पे इस पर अच्छी खासी सपोर्ट देखने को मिली है, 30 रुपये के नीचे नहीं जाएगा शेयर, 30 रुपये से फिर से रिबाउंड लेगा क्योंकि डबल बॉटम जो बने हुए हैं आप जैसे डबल बॉटम यहाँ के आसपास जब भी 30 रुपये के आसपास जब जब इसमें तेजी देखने को मिल जाती है, 30 रुपये के आसपास ये रिकवर कर जाता है। और गिरावट Result की गिरावट है वो आपको एक दो दिन और देखने को मिलेगी, बट इसमें ज़्यादा गिरावट देखने को नहीं मिलेगी आपको। तो अभी आपको फ्रेश बाइंग बिल्कुल नहीं करनी, अगर आपके पास है तो होल्ड रखिए, अगर ज़्यादा घाटा तो होल्ड रखिए, छोटा मोटा घाटा निकलने की कोशिश करिए। बाकी 30 रुपये का अच्छी खासी सपोर्ट है, वहाँ से सिर्फ फिर से शेयर रिबाउंड करेगा। आई होप ये वीडियो आपकी यूजफुल है, तो प्लीज़ वीडियो को लाइक शेयर फॉरवर्ड करना बिल्कुल ना भूलें। Thank you so much for watching this video.